हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को मेरी YouTube channel my kitchen recipe में स्वागत है। तो आज मैं एकदम दुकान जैसा फुले फुले नरम नरम भटूरे शेयर करूँगी और इसे बनाना बहुत ही आसान है। कोई सा भी उपवास हो या फिर अनुष्ठान, सिंपल सा पूरी के बदले भटूरे खाएँ, सबका दिल खुश हो जाएँगे ये नरम नरम भटूरे खाकर। तो चलिए भटूरे बनाना शुरू करते हैं। तो भटूरे बनाने के लिए मैं 500 ग्राम मैदे ले रही हूँ। अब इसके बीच में एक होल बना देंगे। होल में डाल देंगे नमक, चीनी। जितना नमक डालें उतना ही चीनी भी डालें। 50 ग्राम खट्टी दही और सूजी, ये भी 50 ग्राम ही डालेंगे। पहले सारे इंग्रेडिएंट्स को मिला लेंगे। एक चम्मच बेकिंग सोडा डाल देंगे। अगर आपके पास बेकिंग सोडा ना हो तो आप इसके बदले खाने वाला सोडा भी डाल सकते हैं। फिर थोड़ा थोड़ा करके पानी डालते हुए एक नरम डो बना लेंगे। और ये जो पानी लिए हैं ये नॉर्मल पानी है, गर्म पानी नहीं लिए हैं। तो देखिए डो बन के तैयार है। अब चार चम्मच तेल डाल देंगे और इसे पटकते हुए मिला लेंगे, बिल्कुल इस तरह से जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ। तो देखिए हमारे डो बन के तैयार है। अब ऊपर से चारों ओर तेल लगा लेंगे ताकि डो हमारा सूखे ना। इसे कवर कर दे एक घंटे तक। एक घंटे बाद देखिए हमारी डो कितना फूले फूले लग रही है। डो को जितना देर तक ढक के रखेंगे उतना ही फूलेंगे। सोचिए कितना नरम बनेंगे भटूरे। अब इसे बेलेंगे, रोटी जितना लोया लेंगे और इसे गोल बॉल बना लेंगे। पहले थोड़ा सा तेल लगा लेंगे, फिर बेलेंगे ताकि उठाने टाइम आसानी से उठ सके। इसे इस तरह से बेल लें। तेल भी गर्म हो चुके हैं। अब भटूरे डाल देंगे। ये खास ध्यान रखिएगा, तेल को पहले अच्छी तरह से गर्म कीजिएगा। जब तेल से धुआँ निकले तब भटूरे डालें। तो देखिए भटूरे कितने अच्छे से फूल रहे हैं। और एक दिखा देती हूँ। इस तरह से सारे भटूरे को बना लें। अब इसे गर्मा गर्म परोसे छोले के साथ। छोले की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दिया है, चाहे तो वहाँ से देख सकते हैं। आज की रेसिपी आप सबको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं मेरे चैनल में किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अच्छे रहिए, खुश रहिए।